सो, आज हम समझेंगे कि keyword research हम कैसे करते हैं। पिछले वीडियोस में हमने देखा था कि कीवर्ड क्या होता है, कीवर्ड के टाइप्स कितने होते हैं और एक जब सर्चर किसी क्वेरी को सर्च करता है तो उसके पीछे उसका इंटेंट क्या होता है, कितने टाइप का कीवर्ड इंटेंट होता है, वो भी हमने पिछले पार्ट में समझा था। इस पार्ट में हम समझेंगे कि keyword research किस तरीके से करते हैं। मैं कुछ अपने जो मैं प्रैक्टिस करता हूँ keyword research करने से पहले वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और वो क्यों ज़रूरी है वो भी मैं साथ साथ आपको बताते चलूँगा। सो बेसिकली हम keyword research क्यों, इसका एक बेसिक डेफिनेशन हम समझ लेते हैं। Keyword research is a essential and हम कह सकते हैं कि इनिशियल स्टेप है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन प्रोसेस में। It involves identifying and selecting the keywords and phrases that people use for searching the product. अब मैं आपको ये बताता हूँ कि सपोज़ आपको, आप SEO पे काम कर रहे हो, किसी website का SEO आपको मिला है करने को, ठीक है, तो अब आपका क्या काम है कि आपको हर एक वो keywords टारगेट करने होंगे जिस पे आपका website रैंक कर सकते हैं, राइट। या जिस कैटेगरी, जिस नीश पे आपका website है। सपोज़ आपके पास कोई ब्लॉग है, आप ब्लॉग कर लिखते हो, या आपका कोई प्रोडक्ट का website है, या आप कोई सर्विसेज प्रोवाइड करवा रहे हो, तो आपको है कि आपके सर्विस से रिलेटेड जितने भी keywords लोग क्वेरीज डालते हैं यूट्यूब पे, आपको उन सब पे काम करना होगा और एनालाइज करना होगा कि किस पे मैं काम करूँ कि वो मुझे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, किस पे मैं काम करूँ जिस पे कम टाइम में रैंक कर पाऊँ। और आपको कैटेगरी वाइज डिवाइड करना पड़ेगा। कुछ keywords आपको ऐसे मिलेंगे जिस पे कॉम्पिटिटर्स बहुत काम कर रहे हैं, राइट। तो वो आपके लिए, जैसे आप अपने इनिशियल पार्ट में हो, आप स्टार्ट कर रहे हो website पे SEO करना, तो उन low targeting keyword, low competitive keywords को आप स्टार्टिंग में टारगेट करो, क्योंकि वो आपके लिए ईजिली थोड़ा बहुत ट्रैफिक आपको लेके आएगा uh, कुछ टाइम पे। फिर कुछ आपको keywords जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स काम कर रहे हैं, आप उनके ऊपर बाद में भी काम कर सकते हो या साथ साथ भी आप काम कर सकते हो। तो <clears throat> your target option, जो आपका जो ऑडियंस है वो आपके रिलेटेड जो क्वेरीज सर्च कर रहा है वो हमें यहाँ पर फाइंड करना होता है। चाहे आप ब्लॉग लिख रहे हो तो उससे रिलेटेड आपके टॉपिक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आ रहे हैं आप उसको पुट करो। तो ये कुछ टूल्स के थ्रू भी होता है, आप मैनुअली भी कर सकते हो। सी गूगल खुद में एक सर्च इंजन है, वो खुद आपको आ, कुछ आपको टॉपिक्स बता देता है, सजेस्ट कर देता है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। So here is a step by step guide on how to do keyword research for SEO. मैं आपको Step By Step मैं अपने जो गाइड में जो करता हूँ वो मैं आपको बताऊंगा। सी सबसे पहला है identify your target audience. Before to begin researching keywords it's important to have a clear understanding of your target audience. Suppose मैं अगर शूज़ बेच रहा हूँ, मैं बार बार शूज़ का ही एग्जांपल ले रहा हूँ ताकि आप हर एक चीज़ को एक आ, किसी प्रोडक्ट से आप रिलेट कर सको। सपोज़ अगर मैं शूज़ बेच रहा हूँ तो मैं क, मैं मेन शूज़ अगर बेच रहा हूँ तो मैं आप कभी उन keywords पे काम नहीं करूँगा जिस पे लोग सर्च करते हैं कि वुमेन शूज़, इस टाइप से keywords पे, राइट। तो मुझे अपने टारगेट ऑडियंस, मेरा जो प्रोडक्ट या सर्विस है, मैं उसके लिए जो फाइनल यूज़र होगा, मेरा फाइनल जो कंज्यूमर होगा, उस उसको समझूं, जो कस्टमर होगा उसको समझूं, उसके इंटेंट को समझूं और उस हिसाब से मैं अपना टारगेट करूं। So consider factors such as demographics, interest and pain points to help the identify. Suppose अगर मैं SEO पे कोई कोर्स बना रहा हूँ, राइट, तो अब कौन ऐसे पर्सन्स होंगे जो मेरे SEO के कोर्स को खरीद सकते हैं या उसमें इंटरेस्टेड होंगे। पहली बात, वो फ्रेश ग्रेजुएट्स हो सकते हैं, वो ट्वेल्थ पास हो सकते हैं। तो ये चीज़ दो क्राइटेरिया है। उनका डेमोग्राफिक मैं रख सकता हूँ कि मे बी जो सिटीज़ में रहते हैं, राइट, जहाँ जिनका, फिर मैं अगर इंटरेस्ट में करूँ तो जिनका इंटरेस्ट डिजिटल मार्केटिंग में हो या मार्केटिंग में हो, जो सोशल मीडिया जैसे मार्केटिंग पे वो जिनका इंटरेस्ट हो, राइट, उनका पेन पॉइंट्स क्या है। हो सकता है वो जॉबलेस हों और वो कुछ ऐसे स्किल्स कोर्स को खोज रहे हों जिससे वो गेन करके स्किल कोर्स सीख के फिर कोई किसी कहीं जॉब कर लें, या फिर वो अपना website बनाना चाह रहे हों और वो चाहते हैं कि मैं अपने website को के लिए मैं SEO खुद से सीखूं। तो ये सब कुछ उनके पेन पॉइंट्स हो सकते हैं। हो सकता है कोई एक पर्सन होगा जो अपना ब्लॉगिंग website स्टार्ट करना चाहता है, लेकिन कैसे टॉपिक सर्च करे, कैसे keyword research करे, कैसे ऑन पेज करे, कैसे ऑफ पेज एक्टिविटी करे, तो मैं ये सब मेरे टारगेटेड ऑडियंस हो सकते हैं, ठीक है। और उनका जो बिहेवियर होगा, इंटरेस्ट होगा और जो पेन पॉइंट्स है मैं उनको क्या दे सकता हूँ और वो किस टाइप से सर्च करेंगे कि मैं वहाँ पर आऊँ, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है to help you identify the keywords that will be most relevant for them. तो अभी जैसे मैंने बताया, मैं इस हिसाब से अगर टारगेटिंग कर सकता हूँ, अपने टारगेट ऑडियंस को समझ सकता हूँ। Use use keyword research tool. See, अभी जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया था कि हमारा keyword research टूल होता है, कुछ कुछ टूल होते हैं जो फ्री में आपको मिल जाएंगे, जैसे कि गूगल का गूगल का खुद का एक कीवर्ड प्लानर टूल है, गूगल एड्स में आपको वो मिलेगा keyword planner, H R F, SEMrush, Moz, ठीक है। ये सब keywords हैं जो आपको आपको अपना जो सीड keywords है वो आप उसको उसमें फीड करोगे और वो आपको सजेस्ट करेंगे कुछ keywords, वो आपको सजेस्ट करेंगे कुछ keywords जिसमें जो आपके नीश से रिलेटेड हैं, वही एक सेक्शन में वो उससे उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो होंगे वो सजेस्ट कर देते हैं, उससे रिलेटेड keywords कुछ सर्च करते हैं तो आप वहाँ से उठा सकते हो। वहाँ पर आपको सर्च वॉल्यूम दिख जाएगा कि लोग इतने क्वांटिटी में लोग सर्च कर रहे हैं इस कीवर्ड को अभी एक्टिवली, उसका ट्रेंड क्या चल रहा है, अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है कि लोग अब सर्च करना छोड़ दिए हैं, कितने कॉम्पिटिटर्स उस पर काम कर रहे हैं सेम कीवर्ड्स पे कि उनका website रैंक हो जाए। तो ये सब आपको वहाँ से एनालाइज मिल सकता है। अगर हम एड्स की बात करें तो हमें वहाँ पर सीपीसी वगैरह भी मिलता है, कॉस्ट पर क्लिक, कि अगर हम इस कीवर्ड पे अगर हम ऐड चलाते हैं तो हमें क्या एक एवरेज कॉस्ट लगेगा कि जब कोई बंदा हमारा ऐड ऊपर आया, जब कोई बंदा उस पर क्लिक करेगा तो उस पर्टिकुलर कीवर्ड पे हमें कितना कॉस्ट पर क्लिक लगेगा, हमारे एक क्लिक का कितना कॉस्ट आएगा। तो ये सब चीज़ें हम कुछ keyword research टूल से भी ले सकते हैं। जब मैं करता हूँ, मैं सेमरश और एच आर एफ यूज़ करता हूँ, तो बेसिकली गूगल कीवर्ड प्लानर भी आप एज अ beginner यूज़ कर सकते हो, ठीक है, ये बिल्कुल फ्री है। Create a list of relevant keywords. जब आप keyword research पे काम करते हो target audience को समझ के कि वो क्या क्या सर्च कर सकते हैं, फिर आप keyword research टूल से आपको कई सारे keywords मिल जाते हैं, थाउजेंड्स ऑफ keywords मिल जाएंगे, लेकिन हम सब में एक साथ काम नहीं कर सकते हैं, राइट। अगर आपका न्यू website है या कुछ भी प्रोडक्ट पेज है, आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड हमें 100, 200, 2000 तक कीवर्ड ज़्यादा ही मिल सकते हैं, लेकिन हम सबको यूज़ नहीं कर सकते हैं, राइट। हम उसमें देखेंगे कि सर्च वॉल्यूम किसका ठीक है, किसमें हमें अभी अभी स्टार्टिंग में लो competition है, राइट, ताकि हम वो सारे keywords पे काम करना स्टार्ट करें, ताकि इनिशियली कुछ कुछ ट्रैफिक हमारे website पे या प्रोडक्ट पेज पे या कुछ पे सर्विस पेज पे आए। तो आप उस हिसाब से आप कुछ कीवर्ड जो आपका रेलेवेंट है और जो आप इनिशियली यूज़ करोगे उसको आप फिल्टर आउट करो और उसको टारगेटिंग कीवर्ड में रखो, ठीक है। वहाँ सर आपको वहाँ से आपको रेलेवेंट कीवर्ड सर्च करना होगा। Using this information from your research, create a list of relevant keywords that are related to your business. आपको कुछ प्राइमरी keywords जिस पे आपको फुल फोकस करना है, कुछ सेकेंडरी कीवर्ड जो आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड या सर्विस पेज से रिलेटेड हो, आप उसको फिल्टर आउट कर सकते हो। Of short tail and long tail keywords which are more specific and less competitive respectively, ठीक है। अब देखो आप analyse the competition. Once you have the list of keywords, it's important to analyze the competition for each one. See which website are currently ranking for those keywords and understand their strength and weakness. अब मैं आपको सबसे बड़ा एडवांटेज बता सकता हूँ कीवर्ड keyword research का। सी, आपने keyword research किया, आपको 2000 3000 keywords मिले, राइट। अब आप उसमें से 20-30 कुछ ऐसे लो कॉम्पिटिटिव keywords आपने फाइंड आउट किया अपने website या अपने प्रोडक्ट पेज के लिए, राइट, जिसका सर्च वॉल्यूम ठीक ठाक है, 100 plus 200 plus search volume है मंथली और कीवर्ड डिफ़िकल्टी बहुत कम है, तो वो हम हमारे लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब आप क्या करोगे, कि थोड़ा यहाँ पर आपका एनालिटिकल जो माइंड है वो काम आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमने website बना दिया, कंटेंट अपने मन से हमने लिख दिया और उस वो कीवर्ड हमने फीड कर दिया तो हम रैंक कर जाएंगे, नहीं। आप क्या करोगे, जब जो आपका फाइनलाइज्ड कीवर्ड है आप उसको उठाओ और सर्च रिजल्ट में डालो, राइट। अब आप देख सकते हो कि वो रियल जो कॉम्पिटिटर्स हैं आपके उस कीवर्ड पे सबसे टॉप पे जो आ रहे हैं वो आपके रियल कॉम्पिटिटर्स हैं। आप उनका एक लिस्ट निकालो, टॉप टेन जो उस पर्टिकुलर कीवर्ड पे जो टॉप टेन में रैंक कर रहे हैं या टॉप फाइव में रैंक कर रहे हैं, आप उनके उन्होंने ऐसा क्या किया है अपने पेज में या अपने website में जो उस कीवर्ड पे रैंक कर रहे हैं, आप उनको खोलो, फिर देखो कि उन्होंने अपने कंटेंट को किस तरीके से डिज़ाइन किया है। उनका ऑन पेज देखो आप कि उन्होंने अपने ऑन पेज को किस तरीके से डिज़ाइन किया है, क्या-क्या कंटेंट उन्होंने डाला है, कितने अमाउंट में कंटेंट डाला है और आपको कितने अमाउंट में उनसे बेहतर होने के लिए आपको किस तरीके में डालना होगा। तो यहाँ से आपका थोड़ा सा एनालिटिकल माइंड जो है वो बहुत काम आएगा और इस तरीके से रिजल्ट काफ़ी जल्दी आता है, ऐसा मैंने प्रैक्टिकल करके भी देखा है। फिर आप देखो prioritize keywords based on your research, prioritize the keywords that are most relevant to your business and have highest search volume. अब हम कुछ ऐसे keywords को प्रायोरिटी देंगे जो हमारे बिजनेस से सबसे ज़्यादा रिलेट करते हैं और जिसका सर्च वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है, राइट। competition भी होगा, ठीक है, competition भी होगा, लेकिन हम उसमें से फिल्टर आउट करेंगे जिसका सबसे ज़्यादा सर्च वॉल्यूम है और सबसे कम competition है, वो हमारे लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी। This will be keywords that will be focused on optimizing for. ये हमारा एक फोकस्ड कीवर्ड होगा कि इस पेज के लिए हमने एक कीवर्ड फोकस रखा हुआ है। अब optimize your website and content. Once you have identified the priority of your keywords, it's time to optimize your website and content. अब आपने अपने जो आप जो आपका प्रायोरिटी वाले keywords थे, जो फोकस्ड कीवर्ड थे, उसको आपने फाइंड आउट कर लिया कि नहीं ये मेरे लिए सबसे अच्छा कीवर्ड है। अब मैंने जैसे आपको बताया कि आप उसको सर्च इंजन में डालो और जो भी रिजल्ट्स आते हैं टॉप टेन टॉप फाइव, आप उनको एनालाइज करोगे, फिर अपने हिसाब से अपने website को ऑप्टिमाइज़ करोगे कि उन्होंने जो कॉम्पिटिटर्स हैं हमारे उन्होंने इस तरीके से ऑप्टिमाइज़ किया है तो उनसे मैं बेहतर करूँगा। अब बेहतर इन द सेंस आप कंटेंट कर सकते हो, कुछ रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन डाल सकते हो अगर ब्लॉगिंग website है, ठीक है, कुछ ऐसे टॉपिक्स आप ऐड कर सकते हो जो उन्होंने नहीं किया है ऐड, तो गूगल समझेगा कि नहीं इस कीवर्ड पे जो पहले जो वेबसाइट्स रैंक कर रहे हैं उससे थोड़ा सा क्वालिटी कंटेंट इसमें ज़्यादा है, तो वो कुछ टाइम के बाद उसको रैंकिंग देने लगेंगे, ठीक है। सर्च रिजल्ट में वो सजेस्ट करेंगे यूज़र्स को, यूज़र पढ़ेगा और आप पे कंटेंट अच्छा है, अच्छे से इंगेजिंग कंटेंट लिखा हुआ है, तो आपका बेसिक उस पर इंगेजमेंट टाइम जो है, यूज़र जो जितना टाइम आपके वेब पेज पे स्पेंड करेगा वो सब गूगल समझता है और फिर उस हिसाब से आपको धीरे धीरे रैंकिंग मिलेगी।
रैंकिंग में सिर्फ यही चीज़ नहीं होता है, मैं फिर से रिपीट करूँ, बहुत सी चीज़ें होती हैं, लेकिन this is a part of it, ठीक है। मैं keywords के बारे में बता रहा हूँ। And the page title uh, for your keywords, creating high quality relevant content that include your keywords and building backlink on to your site, right. अब देखो, monitor your progress. Keyword research is not one time task. You should continuously monitor your search engine ranking and adjust your optimizing strategy as needed. As of me, मैं क्या करता हूँ कि मैं जब भी अपने क्लाइंट्स के लिए या मैं खुद के website पे जब भी मैं काम करता हूँ कुछ keywords को, मैं जब uh, उनको टारगेट करके फोकस्ड कीवर्ड करके, तो जो भी पेजेस पे मैं कीवर्ड लो कॉम्पिटिटिव और हाई सर्च वॉल्यूम वाले keywords में डालता हूँ, मैं हर एक मंथ उन सबों का आ, मैं उन सबों का जो है मैं हर एक मंथ उनको ट्रैक करता हूँ, उस कीवर्ड को सर्च करूँगा और अपने website को ट्रैक करूँगा कि मेरा website उस रैंक में कितने पोजीशन पे है। अगर वो इंक्रीज़ हो रहा है तो फिर अच्छी बात है, अगर वो डिक्रीज़ हो गया तो फिर हमें अपने वेब पेज के कंटेंट को अपडेट करना होगा, थोड़ा सा हमें मॉडिफिकेशंस करने होते हैं। सो, ये सब मेरे कुछ कीवर्ड जो मैं यूज़ करता हूँ, मैं कैसे कीवर्ड को अपने पेज पे, अपने क्लाइंट के पेज पे यूज़ करता हूँ और कैसे मैं उनका ट्रैक रखता हूँ, ये सब मैं कुछ स्टेप्स यूज़ करता हूँ जो मैंने आपके साथ शेयर किया। होप कि आप भी इसको यूज़ करो। जब आप SEO करोगे तो इन सब बातों का भी ध्यान रखो, और एडिशनली आप अगर जब चीज़ें खुद से करोगे तो काफ़ी चीज़ें आपको खुद से आपको समझ आएगी और वो रिजल्ट्स भी आपको देगा। So that's all, thank you.